मैट्रिक्स में हम लोग मैट्रिक्स का डिफिनेशन देखें और उसमें रो मैट्रिक्स, कॉलम मैट्रिक्स को समझे और एडिशन ऑफ मैट्रिक्स को भी समझे। अब यहाँ पे सब्ट्रैक्शन ऑफ मैट्रिक्स को देखते हैं, ये क्या है। तो मान लेते हैं एक कोई मैट्रिक्स है, ये टू बाय टू मैट्रिक्स है, इसको क्या कहते हैं, ऑर्डर ऑफ मैट्रिक्स। तो इसका ऑर्डर ऑफ मैट्रिक्स क्या है, टू बाय टू, और इसका भी टू बाय टू मैट्रिक्स है, ये भी इसका ये ऑर्डर ऑफ मैट्रिक्स कितना है, टू, टू बाय टू। देखिए एडिशन के लिए या सब्ट्रैक्शन के लिए दोनों, दोनों का ऑर्डर ऑफ मैट्रिक्स होना चाहिए, वो सेम होना चाहिए, मतलब सेम साइज होना चाहिए, होना चाहिए, तभी ये एडिशन हो सकता है या सब्ट्रैक्शन होता हो सकता है। देखिए सब्ट्रैक्शन के लिए हम ये दो मैट्रिक्स दिया हुआ है और ये ए माइनस बी ये करना है, तो इसको सब्ट्रैक्शन करेंगे तो देखिए ए की जगह पे है A one one, A one two, A two one, A two two और माइनस ये होगा B one one, B one two, B two one, B two two, दोनों को हम घटा रहे हैं तो क्या होगा, ये इसका ये एलिमेंट जो है इस एलिमेंट से घटेगा, सब्ट्रैक्ट होगा, तो A one one minus B one one, ठीक। फिर इसको इसके साथ हम घटाएंगे, A one two minus B one two, अब इस एलिमेंट को इस element A two one minus A sorry A B two one, अब इस एलिमेंट को इस एलिमेंट के साथ A two two minus B two two, तो ये मेरा सब्ट्रैक्शन ऑफ मैट्रिक्स, इस तरह से इसको हम घटा सकते हैं। एक एग्जाम्पल से हम समझते हैं, एक एग्जाम्पल से ये कैसे। तो लेट ए, ए अगर एक मैट्रिक्स है टू थ्री और four five, two by two matrix ही हम लेकर चल रहे हैं। आप थ्री बाय थ्री मैट्रिक्स या टू बाय थ्री मैट्रिक्स का भी यूज़ कर सकते हैं। आप एग्जाम में देखेंगे, सॉरी ये क्वेश्चन में मिलेगा डिफरेंट टाइप का मैट्रिक्स, उसको हम सब्ट्रैक्ट कर सकते हैं। देखिए फोर फाइव टू वन, अब क्या करना, फाइंड ए माइनस बी, यहाँ देखिए ए माइनस बी की है, तो ए मैट्रिक्स कितना है टू थ्री फोर फाइव और माइनस कितना, तो फोर फाइव टू वन। तो देखो, देखिए इसको कैसे कहते हैं, इस एलिमेंट को फर्स्ट एलिमेंट को फर्स्ट एलिमेंट के साथ घटाते हैं, तो टू माइनस फोर हो गया। ये वाला सेकेंड जो एलिमेंट है तो थ्री और माइनस कितना है इसका फाइव, तो फाइव हो गया। अब यहाँ देखिए फोर, तो फोर माइनस इसका भी ये टू, और ये एलिमेंट देखिए ये और ये आपका, तो ये हो गया फाइव माइनस वन, तो इसका जो रिजल्ट होगा देखिए ये हो गया माइनस टू, ये भी माइनस टू, ये टू और ये फोर, ये, ये आपका सब्ट्रैक्शन ऑफ मैट्रिक्स है। तो इस तरह का अगर किसी बुक में आप देखेंगे तो सब्ट्रैक्शन या एडिशन को आप अच्छे से समझ गए हैं, इसको कैसे करना है। अब इसका मल्टीप्लिकेशन हम देखिए, मैट्रिक्स मल्टीप्लिकेशन में एक, एक मैट्रिक्स हम ए ये हम लेते हैं, A one, A two, A three so on dot A N, ये एन मैट्रिक्स तक लिए ये आपको पता है, इसको क्या कहते हैं, रो मैट्रिक्स। अब ये इसको हॉरिजॉन्टल मैट्रिक्स भी कह सकते हैं। ये बी, बी एक, सॉरी यहाँ बी एक लेते हैं, ये एक मैट्रिक्स है, B one, B two, B three so on dot ये बी एन। देखिए देखिए ये जब भी मल्टीप्लाई करेंगे तो उसमें क्या था, एडिशन और सब्ट्रैक्शन में ऑर्डर ऑफ मैट्रिक्स सेम होना चाहिए, इसमें डिफरेंट होगा। देखिए इसमें देखेंगे अगर ये वन, सॉरी हाँ one, one by four matrix है तो ये हो गया आपका four, four by one matrix, ठीक। अब ठीक है, तो ये, ये ऑर्डर ऑफ मैट्रिक्स इसमें सेम नहीं होना चाहिए, लेकिन इसका अपोजिट होना चाहिए, तब ये मल्टीप्लाई करेंगे। जैसे अगर कोई मैट्रिक्स होगा, इसका टू बाय फर्स्ट वाला क्या टू बाय थ्री मैट्रिक्स होगा, तो सेकेंड वाले को थ्री बाय टू मैट्रिक्स होगा, तभी ये मल्टीप्लाई होगा, जो हम आगे समझते हैं। तो देखिए इसको मल्टीप्लाई करेंगे, ए और बी को मल्टीप्लाई करेंगे तो देखिए ए है A one, A two, A three so dot A N, और बी आपका हो गया B one, B two, B three so dot और बी एन। अब देखिए इसको मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो कैसे मल्टीप्लाई करेंगे इसको आप समझ, हम्म, देखिए जब भी मल्टीप्लाई करेंगे तो इसका ए वाले का फर्स्ट एलिमेंट बी वाले का फर्स्ट एलिमेंट से मल्टीप्लाई होगा, तो होगा ए वन बी वन, ठीक। अब सब में ए प्लस होगा तो प्लस, अब इसका सेकेंड एलिमेंट इसके सेकेंड एलिमेंट के साथ मल्टीप्लाई होगा तो होगा ए टू बी टू, ठीक, प्लस। अब थर्ड एलिमेंट इसके थर्ड एलिमेंट के साथ मल्टीप्लाई होगा तो ए थ्री और B three plus so on dot. इसी प्रकार आपका इसका लास्ट वाला एलिमेंट इसके लास्ट वाला एलिमेंट से मल्टीप्लाई होगा, ये हो जाएगा ए एन और बी एन, ये आपका ये हो गया। तो इस तरह से मल्टीप्लाई एक एग्जाम्पल में समझते हैं। अब देखिए एक एग्जाम्पल है, एक ए मैट्रिक्स है टू माइनस फोर थ्री और B matrix two four three, तो फाइंड ए बी, इसको मल्टीप्लाई करना है। तो देखिए ए और बी को मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो ए है टू माइनस फोर थ्री और बी आपका हो गया टू फोर थ्री। तो क्या बोले थे, मल्टीप्लाई कर, इसका फर्स्ट एलिमेंट इसके फर्स्ट एलिमेंट से मल्टीप्लाई होगा तो टू इंटू टू फोर बीच में प्लस। अब देखिए minus four into plus four तो कितना माइनस सिक्सटीन, फिर प्लस, फिर इसका थर्ड एलिमेंट इसके थर्ड एलिमेंट से तो थ्री इंटू थ्री तो नाइन। अब इसको ऐड करेंगे तो ये दोनों प्लस प्लस करेंगे तो थर्टीन, अब माइनस सिक्सटीन यानी कि माइनस थ्री। तो आप मल्टीप्लाई अगर फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम की बात करें तो मल्टीप्लाई आप इजीली कर सकते हैं, लेकिन अगर अब ये तो हो गया इसका ये आपका मैट्रिक्स, ये मैट्रिक्स और ये मैट्रिक्स दोनों आप आराम से इसको सॉल्व कर सकते हैं। इस तरह की मैट्रिक्स हो, यानी कॉलम मैट्रिक्स और रो मैट्रिक्स की बात कर रहे हैं। लेकिन अगर एक, एक दूसरा एग्जाम्पल लेके चलते हैं, ए इक्वल टू ये आपका है two four three two two three, और दूसरा एक एग्जाम दूसरा मैट्रिक्स मान लेते हैं B equal to one two three four five six. तो देखिए हम क्या बोले थे, ये मैट्रिक्स कितना है टू बाय थ्री मैट्रिक्स की रो कितना, रो आपका दो, कॉलम कितना, कॉलम तीन, तो टू बाय थ्री मैट्रिक्स। और इसका कितना, रो कितना, रो थ्री और कॉलम कितना, कॉलम दो। तो, तो क्या बोले थे, इसका जस्ट इन्वर्स होगा, उल्टा होगा। अगर ये टू बाय थ्री मैट्रिक्स है तो ये थ्री बाय टू मैट्रिक्स होगा, तभी मल्टीप्लाई होगा। सेम ऑर्डर ऑफ मैट्रिक्स नहीं हो, होगा। अगर सेम भी हो सकता है, अगर दोनों सेम होगा कब, जब ये इक्वल हो, यानी कि थ्री बाय थ्री हो, टू बाय टू हो, फोर बाय फोर हो, ये भी फोर बाय फोर हो, थ्री बाय थ्री हो, तब। अगर ये टू बाय थ्री और इसको टू बाय थ्री करेंगे तब ये मल्टीप्लाई ये नहीं होगा। अब देखिए इसको हम मल्टीप्लाई करना है ए और बी, तो ए ए आपका हो गया two four three two two three और बी आपका हो गया one two three four five six. तो देखिए इसको मल्टीप्लाई, क्योंकि ये वाला पार्ट ना इसके साथ मिलना चाहिए, ये थ्री है तो ये भी थ्री एलिमेंट, अगर ये टू एलिमेंट होगा तो मान लीजिए इसको इसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे, इसको इसके साथ, और ये अगर नहीं रहा तो थ्री किसके साथ करेंगे, तो इसीलिए इस तरह का इसका हॉरिजॉन्टल इसका वर्टिकल सेम एलिमेंट्स होना चाहिए। तो देखिए इसको थ्री टू को वन के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो होगा टू, ठीक। फिर इस थ्री को प्लस आप इस, इस फोर को थ्री के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो ट्वेल्व, फिर प्लस इस थ्री को फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे करेंगे तो फिफ्टीन, फिफ्टीन हो गया। अब देखिए ये एलिमेंट फर्स्ट हो गया। फिर इसको, फिर इस फर्स्ट वाले को इस सेकेंड आपके कॉलम से हम मल्टीप्लाई करेंगे। तो देखिए टू को टू से मल्टीप्लाई किए तब यहाँ लिखेंगे फोर हो गया, फिर प्लस और ये फोर को फोर से मल्टीप्लाई करेंगे तो सिक्सटीन हो गया, प्लस थ्री को सिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो एटीन हो गया। अब देखिए अब सेकेंड, सेकेंड रो की बात करें, सेकेंड रो और इसका फर्स्ट कॉलम से मल्टीप्लाई करेंगे। पहले first row, first row first column और फिर फर्स्ट रो सेकेंड कॉलम, और फिर अब सेकेंड रो और इसका फर्स्ट कॉलम। तो देखिए ये टू इस टू वन के साथ मल्टीप्लाई होगा तो टू इंटू वन तो टू प्लस इस टू को इसकी थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो सिक्स हो जाएगा, प्लस ये थ्री और ये एलिमेंट तो फिफ्टीन हो जाएगा। फिर यहाँ देखेंगे ये सेकेंड रो और सेकेंड कॉलम तो टू को टू के साथ तो फोर हो गया, फिर प्लस इस टू को इस फोर के साथ तो एट हो गया, फिर प्लस इस थ्री को इस सिक्स के साथ तो एटीन हो गया। अब इसको ऐड कर देंगे तो देखिए इसको ऐड कर रहे हैं हम तो हो गया आपका एट और ये टू, ट्वेंटी एट। हम्म तो देखिए एड करने के बाद ये होता है, ये twenty nine, thirty eight, twenty three और थर्टी। इस तरह से आप मल्टीप्लाई आराम से कर सकते हैं। लेकिन अगर टू बाय टू मैट्रिक्स हो या थ्री बाय थ्री मैट्रिक्स हो या फोर बाय फोर मैट्रिक्स है तो इसको करें करेंगे। अगर दूसरा एग्जाम्पल देखते हैं, अगर ए ए इक्वल टू मेरा matrix one two zero two ये हो गया, एंड बी होगा आपका टू थ्री फाइव वन, इस तरह से मल्टीप्लाई करना होगा। तो find A B, A B इसको मल्टीप्लाई करना है। तो देखिए ए बी इक्वल टू ये हो गया आपका one two one two zero two और ये टू थ्री फाइव वन। अब देखिए इसको, इसका रो और इसका कॉलम, अब इसका फर्स्ट रो का एलिमेंट देखेंगे वन, तो वन को इसके वन से टू से मल्टीप्लाई, इसका फर्स्ट, इसका फर्स्ट, इसका सेकेंड, इसका सेकेंड, तो वन इंटू टू तो टू हो गया, फिर प्लस टू को फाइव से तो टेन हो गया। फिर अब देखिए इसका फर्स्ट और इसका सेकेंड, तो वन को थ्री से तो थ्री प्लस इस टू को वन से तो टू। अब देखिए इसका सेकेंड रो और फर्स्ट कॉलम, तो जीरो को टू से तो जीरो प्लस टू को फाइव से तो टेन, फिर इसका सेकेंड और इसका सेकेंड तो जीरो को थ्री से तो जीरो प्लस टू को वन से तो टू, और ये आपका हो गया ट्वेल्व फाइव टेन और टू, ये आंसर हो गया। तो आप उम्मीद करते हैं कि आप मल्टीप्लाई, इसका मल्टीप्लिकेशन ऑफ मैट्रिक्स अच्छे से समझ में आ गया होगा, एडिशन भी समझ में आ गया होगा और सब्ट्रैक्शन भी समझ में आ गया होगा और मल्टीप्लिकेशन भी समझ में आ गया होगा। ठीक, थैंक यू. हम्म, अब समझते हैं अगर कोई स्केलर किसी मैट्रिक्स के साथ मल्टीप्लाई है, कोई डिजिट कोई कांस्टेंट टर्म अगर मल्टीप्लाई हो मैट्रिक्स के साथ तो क्या करेंगे। तो देखिए the product of matrix A by scalar K, कोई स्केलर अगर मल्टीप्लाई करते हैं तो के ए या के ए इसको लिखेंगे। तो मान लीजिए ये मैट्रिक्स हो गया मेरा, matrix A one one, A one two, A two one, A two two, तो ये टू बाय टू मैट्रिक्स ए, इसका ऑर्डर ऑफ मैट्रिक्स क्या है, टू बाय टू। अब देखिए इसको स्केलर के साथ अगर हम के के साथ मल्टीप्लाई करते हैं, के की जगह पे टू फाइव कुछ भी हो सकता है, जब करेंगे तो इसके प्रत्येक एलिमेंट के साथ ये के मल्टीप्लाई हो गया। देखिए इसके साथ के मल्टीप्लाई हुआ, इसके साथ भी के मल्टीप्लाई हुआ, इसके भी इसके साथ भी के मल्टीप्लाई होगा और इसके साथ भी के मल्टीप्लाई होगा। एक, इसको एक एग्जाम्पल में समझते हैं। मान लीजिए ए कोई मैट्रिक्स है, ठीक है, तो टू बाय थ्री मैट्रिक्स हो गया ये, और इस थ्री ए फाइंड करना मतलब थ्री ए, ए के साथ थ्री मल्टीप्लाई करना है, तो थ्री जो होगा ये प्रत्येक एलिमेंट्स में थ्री इसको मल्टीप्लाई करेंगे। तो देखिए इसमें थ्री मल्टीप्लाई की, इसमें भी थ्री मल्टीप्लाई की, इसमें भी थ्री मल्टीप्लाई, ठीक, इसमें भी थ्री मल्टीप्लाई, इसमें भी थ्री मल्टीप्लाई और इसमें भी थ्री मल्टीप्लाई, तब इसका रिजल्ट आपका ये हो गया। अर्थात किसी भी स्केलर को अगर किसी मैट्रिक्स के साथ मल्टीप्लाई करते हैं तो उसका प्रत्येक एलिमेंट के साथ वो स्केलर जो होगा, वो नंबर होगा, वो मल्टीप्लाई होगा, ठीक। अब आप एडिशन भी समझ गए, सब्ट्रैक्शन भी और मल्टीप्लिकेशन भी, और कुछ एक एग्जाम्पल से समझते हैं, इस क्वेश्चन को देखते हैं। देखिए ए मैट्रिक्स हो गया, ये भी एक बी मैट्रिक्स हो गया, ए प्लस बी। अब एडिशन करना है ए प्लस बी, तो आप इसको अच्छे से समझ गए हैं कैसे एडिशन करना है। One minus two three zero two five plus, देखिए हाँ ये four six six minus one minus two और ये थ्री है, आपका थ्री हो गया। अब इसको ऐड करते हैं, तो ऐड करते हैं तो इसका फर्स्ट एलिमेंट इसके फर्स्ट एलिमेंट से ऐड होगा तो हो गया फाइव, इसके माइनस टू इसके एलिमेंट से ऐड होगा तो हो जाएगा फोर, इसको इसके साथ ऐड करेंगे तो सिक्स और प्लस थ्री तो नाइन। अब देखिए अब ज़ीरो प्लस माइनस वन तो माइनस वन, अब टू माइनस टू तो टू माइनस टू तो जीरो, और फाइव प्लस थ्री तो एट, ये आपका ये हो गया। अब देखिए थ्री, अब इसमें है थ्री मल्टीप्लाई, अर्थात ए को थ्री से मल्टीप्लाई करते हैं तो ए आपका देखिए थ्री ए, ए आपका दिया है, ए ये हो गया, और इसके साथ कितना मल्टीप्लाई करना है थ्री ए, तो ए के साथ प्रत्येक एलिमेंट में थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो देखिए इसमें थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो होगा थ्री, क्योंकि थ्री ए है, इसमें थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस सिक्स होगा, इसमें थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो नाइन होगा, इसमें थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो जीरो होगा, इसमें थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो सिक्स होगा, इसमें थ्री से तो ये फिफ्टीन। ये भी समझ में आ गया। अगर यहाँ पे टू बी है तो देखिए टू और बी तो टू बी। अब देखिए यहाँ पे बी कहाँ है, बी ये है, तो बी में टू से मल्टीप्लाई करते हैं प्रत्येक एलिमेंट में, तो ये हो जाएगा आपका एट होगा। टू को सिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो ट्वेल्व होगा, टू को सिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो ट्वेल्व होगा, टू को माइनस वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस टू होगा, टू को माइनस टू से मल्टीप्लाई तो माइनस फोर होगा, टू को थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये सिक्स होगा। ये भी आपको अच्छे से समझ में आ गया। अब देखिए ये है थ्री ए, तो थ्री ए और माइनस टू बी, तो थ्री ए आप ये, ये हो गया three minus six nine zero six fifteen. अब माइनस करेंगे तो eight twelve twelve minus two minus four और सिक्स। अब देखिए फर्स्ट एलिमेंट को फर्स्ट एलिमेंट से घटाएंगे तो थ्री माइनस एट होगा। यहाँ देखिए माइनस सिक्स को माइनस ट्वेल्व करेंगे, थर्ड बोलते हैं नाइन माइनस ट्वेल्व हो गया। अब यहाँ पे जीरो माइनस तो माइनस तो माइनस प्लस हो जाएगा तो प्लस टू हो जाएगा। ये आपका सिक्स है तो सिक्स माइनस तो माइनस प्लस प्लस फोर हो जाएगा, और फिफ्टीन माइनस ये आपका सिक्स है तो सिक्स होगा। अब देखिए सॉरी सॉरी ये हो गया आपका, अब ऐसे कर लीजिएगा। अब देखिए इसमें से हो गया आपका माइनस फाइव और ये हो जाएगा आपका माइनस एटीन और ये हो जाएगा माइनस थ्री और ये होगा आपका टू और ये होगा टेन और ये हो जाएगा नाइन। आपका ये एलिमेंट होगा। अर्थात थ्री को एट से मल्टी माइनस किए, सिक्स माइनस सिक्स को माइनस ट्वेल्व से माइनस किए और माइनस सॉरी नाइन और माइनस ट्वेल्व किए, जीरो माइनस टू की तो प्लस टू हो जाएगा, सिक्स सिक्स में ये minus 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 plus तो प्लस फोर हो जाएगा, फिफ्टीन माइनस सिक्स तो माइनस सिक्स होगा और सॉल्व करने के बाद ये आपका रिजल्ट होता है। तो आप इसको अच्छे से उम्मीद करते हैं कि आप ये अच्छे से समझ में आपको आ गया होगा।